तो मैंने ना एक रेसिपी शूट की Maggi Burger की और ये ना बहुत इंस्टेंट बन जाती है। क्या करो ना, पहले तो एक burger बन को दो हिस्सों में डिवाइड करके उसे तवे पे सेक लेना है। और मैंने पता है यहाँ पे मेयोनीज़ लगाने के बाद रियलाइज़ किया कि मैंने मतलब मैंने बटन दबाया था कैमरा ऑन करने का, वीडियो शूट करने का, बट वो ऑन हुआ ही नहीं। खैर तो इस पर मेयोनीज़ लगाने के बाद ना हमें दो सॉस चाहिए, एक चिली सॉस और एक टमाटो सॉस। तो आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कई बार कि आप कुछ शूट करने जा रहे हो और आपका कैमरा ऑन ना हो, मतलब आप रिकॉर्डिंग बटन ही दबाना भूल जाओ, है ना? मेरे साथ हुआ। मुझे मैंने कहा यार शिट, ये कैसे हो गया। फिर मैंने जो है इसमें डाला सॉस लगाने के बाद मैंने इसमें जो है स्लाइसेस डाले प्याज के और टमाटर के। फिर करना कुछ नहीं है, बस जो मैगी होती है ना, जो हमें टिफ़िन में पहले मिलती थी, वो हमेशा ठंडा हो जाती थी और वो शेप ले लेती थी उस कंटेनर का अक्सर। तो मैंने क्या किया ना, सिंपल मैगी को बॉईल किया और उसे एक गोल प्लेट में या प्लेट में नहीं, प्लेट में नहीं, एक गोल कटोरे में ऐसे रख लिया और ठंडा होने दिया। तो वो इस तरह से हो गया। साइड से चाकू लगा के निकाल सकते हो आप, वरना ऐसे ही निकल भी आती है। और बस एक चीज़ स्लाइस लगा के हमने burger का जो आधा बन वाला हिस्सा था वो भी हमने इसके ऊपर रख के उसे ढक दिया और बस हमारा burger बहुत इंस्टेंट रेडी हो गया है। तो मुझे ये आइडिया मतलब एक है सब्सक्राइबर मेरे, उन्होंने बोला था बनाने को, तो मैं काफ़ी टाइम बाद बना रही हूँ, बट स्टिल मैं क्योंकि इस बीच ज़्यादा एक्टिव थी नहीं यूट्यूब पे, बट मैं अब अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाऊंगी। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करो, इस वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय।